हेलो फ्रेंड्स, आज हम पांचवी कक्षा का दसवां पाठ गडा धन ये सीखेंगे। गडा धन ये जो पाठ है ये एक स्टोरी है, कथा है। एक सुंदरपुर गांव में एक रामदीन नामक किसान रहता था और उसके चार बेटे थे। वो कितने आलसी थे। फिर उस किसान को कुछ सूझता नहीं था, उनका आलस झटकाने के लिए क्या किया जाए। तो ये कथा आज हम देखेंगे। सुंदरपुर गांव में रामदीन नामक किसान रहता था। उसके चार बेटे थे। रामदीन स्वयं तो बहुत परिश्रमी था, पर उसके चारों बेटे बड़े ही आलसी थे, मतलब कुछ काम नहीं करते थे। हर समय इधर उधर बैठकर गप्पे मारा करते थे। रामदीन उनके इस अल्लड़पन से परेशान था। अभी चारों के चारों बेटे बड़े हो चुके थे, पर कुछ काम नहीं करते थे और सिर्फ गप्पे मारते थे। तो इनके इस अल्लड़पन से रामदीन बहुत परेशान होता था। उसे हमेशा अपने बेटों के भविष्य की चिंता सताया करती थी कि वो भविष्य में क्या करेंगे। वह दिन रात यही सोचा करता था कि बेटे अपना पेट कैसे पालेंगे, क्योंकि ज़िंदगी तो एक संघर्ष है। ये तो इधर उधर बैठकर गप्पे मारते हैं, फिर वो अपने भविष्य की चिंता करते ही नहीं। तो रामदीन को ही उनके भविष्य की चिंता करनी पड़ती थी। रामदीन दिन रात यही सोचता था कि ये बेटे अपना पेट कैसे पालेंगे, कल जाके उनकी शादी होंगी, बच्चे होंगे, उनका पेट वो कैसे पालेंगे। तो ऐसे ही एक रात वह इन्हीं विचारों में खोया था, तभी उसकी पत्नी झिझकते हुए उसे एक उपाय सुझाया। पत्नी ने झिझकते हुए एक उपाय सुझाया। उपाय सुनकर वह कुछ देर सोचता रहा, फिर एकाएक खुशी से उछल पड़ा। पत्नी ने क्या उपाय सुझाया, फिर उस उपाय पे वो कुछ देर सोचता रहा और फिर एकदम खुशी से उछल पड़ा। अगली सुबह रामदीन ने अपने चारों बेटों को बुलाकर कहा, मैं और तुम्हारी माँ अब बूढ़े हो गए हैं, हम दूर तीर्थ यात्रा पर जा रहे हैं। मैंने खेत में धन गाड़ कर छिपा रखा है, यदि कोई ज़रूरत पड़े तो उसे निकाल कर उपयोग कर लेना। देखो, रामदीन ने रामदीन को जो भी कल्पना सूची है वो उसने क्या किया, अपने सुबह सुबह अपने चारों बेटों को बुला कर बुलाया और बोला कि मैं और तुम्हारी माँ बूढ़े हो गए हैं, हम दूर तीर्थ यात्रा पर जा रहे हैं। मैंने अपने खेत में धन गाड़ कर छिपा रखा है, यदि कोई ज़रूरत पड़े तो उसे निकाल कर उपयोग कर लेना। तो गड़े हुए धन की बात सुनकर बेटे बहुत खुश हो गए और उन्होंने अपने पिताजी को खुशी खुशी तीर्थ यात्रा पर जाने के लिए कह दिया। वे मन ही मन खुश हो गए कि अब कुछ दिनों तक पिताजी का बंधन भी उन पर नहीं रहेगा और गड़ा धन भी हमको मिल जाएगा। तो रामदीन के जाने के बाद कुछ दिनों तक सब कुछ सामान्य सा चलता रहा, पर उसके बाद पास का जो धन था, धान्य था, वो समाप्त होने लगा। तो चारों भाइयों को चिंता होने लगी कि उन्हें अपने कहे हुए पिताजी की कही बात याद आ गई कि ज़रूरत पड़े तो खेत में से गड़ा धन निकाल लेना और जो भी अपनी ज़रूरतें हैं वो पूरी कर लेना। उन्होंने रात के समय में ही खेत की खुदाई का काम आरंभ किया। वो दो दिन तक, दो तीन रातें खेत को खोदते रहे, पर कहीं भी उन्हें गड़ा हुआ धन नहीं मिला। देखो, रात भर के परिश्रम से वो बहुत थक गए थे। जब सुबह सुबह बहुत निराश और हताश होकर वो चारों अपने घर पर लौट आए, तभी रामदीन के परम मित्र हरिनाथ ने पूछा, तुम सब थके हुए हो क्या? थके क्यों हो? कारण जानने के बाद हरिनाथ ने उन चारों को एक सलाह देते हुए कहा, तुम लोगों ने खेत तो खोद ही लिया है, अब उसमें बीज बो दो। गड़ा धन तो ना सही, लेकिन आप बीज तो बो दो। चारों भाइयों के उदास चेहरों पर खुशी की लहर दौड़ गई। उन्होंने हरिनाथ के कहे अनुसार ही किया। खेत में नन्हे नन्हे अंकुर निकल आए। उन चारों के मन में उत्साह जाग गया। देखो, उस हरिनाथ के कहे के ऊपर उन्होंने क्या किया, उसमें खोदे हुए खेत में उसने बीज बोए और खेत में नन्हे नन्हे अंकुर निकल आए। तो उन चारों के मन में एकदम सा उत्साह जाग गया। वे निराई गुड़ाई करने लगे। निराई गुड़ाई मतलब नहीं क्या वो हम बोलते हैं ना खुरपनी मराठी में, वो करने लगे। फसल बहुत अच्छी हुई। हरिनाथ काका को धन्यवाद देकर वे फसल को बाजार में बेचने ले गए और जाने की तैयारी में जुट गए। अभी बाजार में बेचने के लिए जाना ही है, तभी उसी समय तीर्थ यात्रा से रामदीन और उसकी पत्नी लौट आए।
माता पिता के आते ही बेटों ने उनके चरण स्पर्श किए। गाड़ी में लदे फ़सल के बोरे देखकर रामदीन ने कहा, अब तुम्हें खेत में गड़े धन का राज समझ में आ गया होगा। चारों ने सिर हिलाकर स्वीकार किया और कहा, हाँ पिताजी, अब हम यह भी समझ गए कि जीवन में परिश्रम के बिना कुछ भी संभव नहीं है, परिश्रम से ही धन पाया जा सकता है। तो इस कथा में परिश्रम का महत्व बताया गया है, क्योंकि सब प्राणियों में मनुष्य श्रेष्ठ प्राणी है और मनुष्य के जीवन में परिश्रम बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत मायने रखता है। इसीलिए जो मनुष्य परिश्रम नहीं करता वो आलसी होता है और वो अपने जीवन में कुछ बन नहीं पाता, किसी के लिए कुछ कर नहीं पाता, अपनी बीवी बच्चों के लिए, अपने माँ बाप के लिए, भाइयों के लिए कुछ नहीं कर पाता। तो रामदीन ने एक युक्तिवाद करके मतलब अपने बेटों को समझाया, आप भी अच्छा परिश्रम करोगे तो आप भी अच्छे फल पाओगे। अगर आपने अच्छी स्टडी की तो आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे और ज़ाहिर है कि आपको अच्छी नौकरी भी मिल सकती है कल, बड़े पगार वाली या बड़े अधिकार वाली नौकरी भी आप पा सकते हैं, लेकिन आपको भी परिश्रम करना पड़ेगा, है ना। तो ये जो पाठ है गडा धन, ये आज समाप्त हुआ। कल की लेक्चर में हम इसके सारे, इसका स्वाध्याय हम देखेंगे, प्रश्नोत्तर देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.